दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे सेफ मैन आवर कैलकुलेट किया जाता है। अगर आप किसी इंडस्ट्री में काम कर रहे हो तो इंडस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से हम थोड़ा सा बात करेंगे safe man hours को कैलकुलेट करना, ठीक है। तो जैसा कि मैं आपको बता दूं, आप कोई भी इंडस्ट्री में काम कर रहे हो और इंडस्ट्री में जो भी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, at the end of result देखा जाता है कि आपकी इंडस्ट्री में कितना सेफ मैन आवर है, ठीक है। तो इसके लिए अगर मैं फॉर्मूले की बात करूँ सेफ मैन आवर, तो यहाँ पे आप फॉर्मूला अगर आप देखोगे तो इसका जो फॉर्मूला होता है safe man hours का, कि total number of work hours, मतलब अब ये कैसा निकालोगे, मान के चलिए आपका जो total number of work hours है आपने यहाँ पे निकाल दिया साल का, एक महीने का, छः महीने का, तो आप यहाँ पे वो वैल्यू रखोगे। उसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है आपसे number of lost hours due to accident. अब यहाँ पे समझो कि आपकी एक्सीडेंट में जैसे कि आ, हर महीने या फिर छः महीने में या फिर साल में या फिर मान के चलो महीने में दो एक्सीडेंट हो गया। जब दो एक्सीडेंट हुआ तो वो आपका यहाँ पे आएगा कि number of lost hours due to accident. दो एक्सीडेंट हुआ और उसमें मान के चलिए 35 घंटा काम नहीं चला, तो 35 घंटा जब इंडस्ट्री में काम नहीं चला तो वो क्या है आपके लिए, कंपनी के लिए लॉस्ट आवर्स है, ठीक है। जो जो टाइम था उसको बर्बाद कर दिया गया, किस वजह से, एक्सीडेंट होने की वजह से, ठीक है। तो अब इसका फाइनल कैलकुलेशन निकालेंगे तो एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे मेंशन है कि फॉर एग्जांपल के सपोज that आप जिस कंपनी में काम कर रहे हो उस कंपनी में टोटल जो है दस हज़ार वर्क आवर, मैं मंथ की बात कर रहा हूँ, आप चाहो तो ईयरली भी यहाँ पे ले सकते हो। तो यहाँ पे मैंने बता दिया कि जैसे दस हज़ार घंटा वर्क आवर था महीने में, ठीक है, महीने का हम टोटल कैलकुलेट कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है कि सपोज कि वहाँ पे दो एक्सीडेंट हुआ, जो मैंने अभी ऊपर एग्जांपल दिया, ठीक है, तो दो एक्सीडेंट हुआ, दस हज़ार घंटे में से दो एक्सीडेंट हो गया एक महीने के अंदर अंदर। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा आइडेंटिफाई करना है कि आपका एक्सीडेंट होने की वजह से, ये जो एक्सीडेंट हुआ है तो इस एक्सीडेंट होने की वजह से आपका जो 40 घंटा है वो बर्बाद हो गया, ठीक है। जब ये 40 घंटा बर्बाद हुआ तो आप क्या करोगे, कैलकुलेट करोगे सेफ मैन आवर। तो कैलकुलेट करने के लिए आपके पास इसी फॉर्मूले में आपको पुट कर देना है, ठीक है। इस फॉर्मूले में जब आप रखोगे तो आपको मिल जाता है। तो यहाँ पे क्या किया, just in simple safe man hour जब निकालते हो तो दस हज़ार में से जितना आपका लास्ट टाइम था, जैसे 40 घंटा बर्बाद हुआ, तो 40 घंटा जब बर्बाद कर हुआ तो इसमें जब आप माइनस करोगे तो आपका आता है 9,960। ये आपका एक महीने का सेफ मैन वर्क आवर निकला, ठीक है, एक महीने का सेफ मैन।
अब ऐसे ही मान के चलो साल का निकालना है तो साल का दस हज़ार की जगह आप मान के चलो <clears throat> मैंने बीस या दो लाख कर दिया, ठीक है, ये आपका हो गया, ठीक है। तो ऐसे आप डिफाइन कर सकते हो। और उसके बीच में आपका मान के चलो पंद्रह एक्सीडेंट हुआ तो पंद्रह से आप माइनस कर दोगे, ठीक है, पंद्रह से नहीं पंद्रह एक्सीडेंट हुआ, पंद्रह एक्सीडेंट में से मान के चलो तीन सौ घंटा आपका बर्बाद हुआ, तो तीन सौ घंटा माइनस करोगे तो वो आपका सेफ मैन वर्क आवर आ जाएगा, ठीक है। तो इसको बोलते हैं how to calculate safe man hour. बहुत ही सिंपल है, आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूले को याद रखना है। ये फॉर्मूला है, इस फॉर्मूले पे आप अप्लाई कर दो, तो जैसे आप अप्लाई करोगे तो आपको सेफ मैन आवर मिल जाएगा, ठीक है। तो ये मंथली का था, ऐसे ही आप ईयरली कर लो, एवरी सिक्स मंथ कर लो, तो आप ऐसे कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। और कंपनी के अंदर आपका अगर जीरो एक्सीडेंट होता है तो वो आपका पूरा का पूरा काउंट होता है सेफ मैन आवर, मतलब कि आपका लॉस्ट टाइम एक भी नहीं गया। क्योंकि जब एक्सीडेंट होता है कंपनी के अंदर तो एक्सीडेंट होने की वजह से आपको पता है कितने सारे कितने दिन बर्बाद हो जाते हैं, वो कंपनी के लिए लॉस्ट होता है, ठीक है। टाइम का लॉस्ट, मनी का लॉस्ट, सब कुछ लॉस्ट होता है। उसके बाद फेटल हो गया एक्सीडेंट की, की वजह से, तो उसमें एक्सपेंस देना पड़ता है, ठीक है, एक्ट के as per factory act, B O C W act, उसकी खर्चा को उठाना पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। तो इस तरह से ये था हमारा formula calculating safe man hour. तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।